हिंदी के पाठ्थे पुस्तक, बाल भारती के शेश पाठों का वाचन पाठ तेज, ठ, श, ज, मात्रा एकी चित्र देखो, चांद, आँख, जहाज, धनुष, गाठ पहचानों और बोलो चांद, आ, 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 थ, ख, ग, ई, ज, ज, जह, ग, जह, ़ disconnect, जहँ़, गो, श्योग, ख, खाठ र, श्योग, जयोग, खाठ, न्युग, जह, जह, जह ट्ख हां मां जां दां गां αν सां ठीक, उठना, लाठी, ठेला, पीठ, मेज, जमीन, दर्वाजा, हां, मा, हसना, गेहुं, गाव, मुह, उशा, धनुष, सुश्मा, ठंडा, उशा और संतोष यहां आये थे, इन चित्रों के नाम लिखो, पाठ चौबीस आँख मिचोनी रविवार का दिन था, सलमा और रहीम घर में बैठे थे, तभी कमला और मदन उनके घर आए, सलमा और कमला की एक सहेली थी, उशा, वह भी अपने भाई मोहन के साथ वहां आई, सभी बैठ कर बातें करने लगे, तभी सलमा बोली, चलो, अब आँख मिचोनी खेलें, सब बोले, हाँ, हाँ, ठीक है, आँख मिचोनी का खेल होने लगा, सलमा, कमला, उशा, रहीम और मोहन छिप गए, मदन उनको ठूंडने लगा, उसने दर्वाजे के पीछे देखा, वहां कोई न था, उसने खाट के नीचे देखा, वहां भी कोई न था, मदन बोला, अरे, तुम सब कहा छिपे हो, सब चुप रहे, फिर मदन ने परदे के पीछे देखा, रहीम वहीं छिपा था, मदन बोला, ढून लिया, ढून लिया, अब रहीम की बारी आई, वह दिवार की ओर मुह करके खड़ा हो गया, सब फिर से चिप गए, रहीम उनको ढून्धने लगा, इस तरह आँख मिचोनी का खेल देर तक चलता रहा, पाठ पच्चीज, दशहरे का मेला, पढ़ो, अना, ख, त्र, ग्य, श, बान, कख्षा, मित्र, ज्यान, श्री, रावण, रक्षा, चित्र, आज्या, श्रीमान, कई दिनों से राम लीला हो रही है, गाउ में बहुत बड़ा मेला लगा है, कमला और मदन, मा और पिताजी के साथ मेला देखने जा रहे हैं, मदन का एक मित्र है, ज्यान, ज्यान मदन की कख्षा में पढ़ता है, रक्षा उसकी छोटी बहिन है, ज्यान और रक्षा भी मदन के साथ हैं, मेले में पहुचकर पिताजी बोले, वह देखो, रावण का पुतला, रक्षा बोली, अरे, इतना बड़ा रावण, मेले में बहुत भीड थी, वहां बहुत सी दुकाने लगी थी, बालक खिलोने खरीद रहे थे, रक्षा ने श्री राम का चित्र खरीदा, चित्र में श्री राम के हाथ में धनुश बाण था, मदन और ज्यान ने चित्रों वाली किताबें खरीदी, कमला ने चाबी से चलने वाली गाडी ली, मा बोली, देखो, राम और रावण की लड़ाई हो रही है, तभी राम ने रावण के पुतले पर बाण चलाया, पुतले में आग लग गई, उसमें से पटाखे छूटने लगे, रावण गिर पड़ा, पिता जी ने मिठाई खरीदी, सबने मिलकर मिठाई खाई, फिर वे खुशी खुशी अपने घर की ओर चल पड़े, पाठ चब्बीस, वर्ण माला, पढ़ो और याद करो, अ, आ, इ, ई, ई, उ, उ, ए, आ, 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 ओ, ओ, आ, ख, ख, ग, घ, ग, न, प्रो करें ज ज हैं त्ह र्रो दडर ब्रो धडर द करेंते हैं पढ़ो क्य, क्या, क्यारी च, बच्चा, बच्चे च, अच्छा, गुच्छा न, इन्हें, उन्हें एक दिन, बहिन जी ने कहा आओ बच्चो, आज हम बगीचा लगाएं बच्चे बोले हाँ, हाँ, आज हम सब मिलकर बगीचा लगाएंगे बच्चों ने खुरपों से मैदान की घास खोदी मैदान में खुब पानी डाला जमीन गीली हो गई बच्चों ने फिर खुरपी से जमीन खोदी कमला और रक्षा ने एक क्यारी बनाई सलमा और मनीश ने मिलकर दूसरी क्यारी बनाई इस तरह कई क्यारियां बन गई बच्चों ने क्यारियों में खाद डाली बहिन जी ने उन्हें कुछ बीज दिये बच्चों ने क्यारियों में बीज बोय फिर क्यारियों में पानी दिया कुछ ही दिनों में बीजों में से अंकुर निकल आए अंकुर धीरे धीरे बड़े होने लगे बच्चों ने और पानी दिया पौधे बड़े हो गए कुछ ही दिनों के बाद पौधों में फूल लगे फूल बहुत सुन्दर थे वे कई रंगों के थे लाल, पीले, नीले और गुलाबी बच्चे बोले हाँ, कितने सुन्दर फूल है आप क्यारियां कितनी अच्छी लग रही है बहिन जी ने कहा हाँ, ये फूल बहुत सुन्दर है सभी बच्चे बोले बहिन जी, हम इनकी खूब देखभाल करेंगे पाथ, अठाईष, चुन्मुन चुन्मुन मुर्गी का एक छोटा सा बच्चा था चुन्मुन बड़ा नटकट था वह रोज अपनी मा के साथ घूमने जाता था अपनी मा के बार-बार मना करने पर भी वह इधर-उधर भाग जाता मा चुन्मुन को समझाती तुम अभी बहुत चोटे हो साथ-साथ रहा करो मैं तुम्हें खाना ढूनना सिखाऊंगी चुन्मुन कुछ समय तक तो मा की बात याद रखता फिर भूल जाता एक दिन चुन्मुन अपनी मा और भाई बहिन के साथ बाहर निकला उसे एक घर के बाहर मटर के हरे हरे छिलके पड़े दिखाए दिये वह मा की बात भूल गया और भाग कर छिलकों के पास पहुँच गया वह अपनी चोटी सी चोच से छिलकों में से दाने धोड़ कर खाने लगा मटर का एक दाना अचानक उसके गले में अटक गया चुन्मुन रोने लगा वह अपनी मा को धूर्णने लगा पर मा उसे दिखाई न दी खबरा कर वह इधर उधर भागने लगा उधर मुर्गी ने चुन्मुन को जब अपने साथ न देखा तो पीछे लोटी चुन्मुन रो रहा था उसने रोते रोते अपना मुह खोल कर दिखाया मुर्गी ने देखा चुन्मुन के गले में मटर का एक दाना अठका है उसने अपनी चौँच से दाना निकालने की कोशिश की पर उसकी चौँच छोटी थी वह चुन्मुन के गले से दाना न निकाल सकी मुर्गी का एक मित्र था बगुला मुर्गी भाग कर बगुले के पास कई रोता हुआ चुन्मुन भी पीछे पीछे था मुर्गी ने सारी बात बगुले को बताई बगुले ने चुन्मुन की तरफ देखा उसे दया आ गई उसने अपनी लंबी चौँच चुन्मुन के गले में डाली और मटर का दाना गले से निकाल दिया चुन्मुन मा से बोला मा मुझसे गलती हो गई मैं आपका कहना मानूंगा बिना पूछे कभी इधर उधर नहीं जाऊंगा मुर्गी ने चुन्मुन के आशु बोचे और उसे गले से लगा लिया पार्ट उनतीस दो बकरियां पढ़ो बकरी बकरियां पाव पहुंची इधर उधर मैं मैं कहां वापस, तंग, चलूँ जंगल में एक नाला था नाले के पास दो बकरियां रहती थी, काली और भूरी नाले के किनारे हरी हरी घास लगी थी दोनों बकरियां रोज वहां घास चरने जाती थी एक दिन भूरी बकरी नाले के किनारे घास चर रही थी काली बकरी वहां नहीं आई थी वह आज दूसरे किनारे पर घास चरने चली गई थी भूरी बकरी ने इधर उधर देखा फिर उसने नाले की दूसरी तरफ देखा बकरी ने सोचा उस किनारे की घास का रंग कितना हरा है वह घास नरम भी होगी क्यों ना उस किनारे चलू नाला गहरा था भूरी बकरी किनारे किनारे चलने लगी एक जगह नाले पर पेड गिरा पड़ा था पेड से नाले पर पुलसा बन गया था बकरी उस पुल पर चल कर नाला पार करने लगी जैसे ही वह पुल के बीच में पहुची उसे सुनाई दिया बकरी ने सिर उपर उठाया अरे वह बकरी तो इधर ही आ रही है भूरी बकरी ने पूछा बहिन तुम कहां से आ रही हो काली बकरी ने कहा मैं उस किनारे गई थी अब वापस जा रही हूँ भूरी बकरी बोली बहिन यह पुल बहुत तंग है इस पुल से तो हम दोनों साथ साथ नहीं निकल सकती अब क्या करें मैं काली बकरी कुछ सोचने लगी फिर बोली मैं पुल पर बैठ जाती हूँ तुम मेरे उपर से निकल जाओ भूरी बकरी जट से बोली नहीं नहीं मैं बैठ जाती हूँ तुम पहले निकल जाओ भूरी बकरी पुल पर बैठ गई काली बकरी ने धीरे धीरे पाउं उठाए उसने अपने पाउं भूरी बकरी पर रखे फिर वह दूसरी तरफ कूद गई भूरी बकरी उठ खड़ी हुई वह भी नाले के दूसरे किनारे चली गई मैं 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 दोनों बहुत खुश थी वह भी नाले के अच्छ नाले कि अच्छ नाले के दो करता तेजा नाले के दो k 15 कि तो टूसरे का नाले का दो कि उतार लोगाओा का उतार लोगता प्रॉप गई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो